परेशानी है कुछ बात मुझे खाई जा रही है अंदर ही अंदर आपने देखा होगा एहंदाबाद की एक लड़की आश्र जिसने सुसाइड कर लिया मेरी भी छे बहने हैं और उन छे बहनों को और हिंदुस्तान की सारी बहनों को और पुरी दुनिया में जितनी लड़कियां है उन सब को ये मेरा सीधा डायरेक्ट मैसेज है आईशा के साथ जो हुआ वो बहुत गलत हो पतानी किस परेशानी में होगी पतानी क्या-क्या बरदास करती होगी पतानी उसके क्या बीती होगी पर उसनी जो किया वो भी बहुत गलत किया उसने एक अपनी लेंग्विज में कुणा के छूट दिया बेवकुफ जिसने कह दिया के मर जा तो मरने को उसको दिखाने के लिए खरी होगी लेकिन जो उसके माबाब रोते बिलगते हुए तड़ते हुए उसे कह रहे थे बेटा घर आजा बेटा घर आजा सब सही हो जाएगा बेटा घर आजा था उसकी बात उसने नहीं सुनी मैं सारी बेहनों से कुँँगा कि खुदकुशी सॉल्यूशन नहीं है अगर बात नहीं बनती है लड़ाई चगणा आप छोड़ दो मेरी छे बेहनों को भी बनती है अगर लड़कियां बताती ही नहीं है और माबाप ये समझते है कि पड़ोसी क्या सोचेंगे रिस्तेदार क्या सोचेंगे वो क्या सोचेंगे ये क्या सोचेंगे और लड़कियों को इस तरह से छोड़ देता है मैं आपके आगे हाद जोड़ता हूँ रिस्तेदार गए भाड़ में पड़ोसी गए भाड में दुन्या वाले गए भाड में अपनी लड़की की बात सुनो उसे समझने की कोशिश करो क्या उर्टे सिर्फ बुरखा पहन के इफ्तारियां मनाने के लिए है या धर के खाने मनाने के लिए है कपड़े धोने के लिए है